हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
पहली बड़ी खबर की बात तो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने की समीक्षा बैठक। प्रधानमंत्री के आगमन और श्रावणी मेले की तैयारियों पर चर्चा। प्रधानमंत्री के आगमन और श्रावणी मेले को लेकर सूबे के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बैठक की। देवघर परिसदन में हुई उच्च स्तरीय बैठक में उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिए। इसके साथ ही उन्होंने श्रद्धालुओं को मेले में आने का न्यौता भी दिया। सीएम हेमंत सोरेन ने एयरपोर्ट और बाबा मंदिर में हो रही तैयारियों का निरीक्षण भी किया। देवघर परिसदन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय बैठक की गई। यह बैठक 12 जुलाई को पीएम नरेंद्र मोदी के देवघर आगमन और 14 जुलाई से शुरू हो रहे श्रावणी मेले के आयोजन को लेकर की गई। मुख्यमंत्री के अलावा बैठक में मंत्री बन्ना गुप्ता, प्रभारी मुख्य सचिव, डीजीपी सहित संबंधित विभाग के सचिव और स्थानीय पदाधिकारी मौजूद रहे। बैठक के बाद मुख्यमंत्री ने बताया कि प्रधानमंत्री के देवघर दौरा को लेकर तैयारी अंतिम चरण में है। वहीं श्रावणी मेला की भी तैयारी अंतिम चरण में की जा रही है। कोरोना संक्रमण को देखते हुए इस बार श्रावणी मेले में सरकार द्वारा बेहतर से बेहतर व्यवस्था की जा रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने श्रावणी मेले के दौरान आने वाले श्रद्धालुओं से आग्रह किया है कि वह ज्यादा से ज्यादा संख्या में आए। उन्होंने कोरोना संक्रमण को देखते हुए दो साल बाद हो रहे मेले के आयोजन में कोरोना एसओपी का पालन करते हुए पूजा अर्चना करने की अपील भी की है। गौरतलब है कि तेरह जुलाई को श्रावणी मेला का मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन विधिवत उद्घाटन करेंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की यात्रा देवघर पहुंची एसपीजी, प्रशासन संग खींचा सुरक्षा का खाका, बताया अपना प्लान। 12 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देवघर आएंगे। यहां मोदी देवघर में बने एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे। इसको लेकर सुरक्षा एजेंसियां और प्रशासन अलर्ट हो गया है। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा के मद्देनजर एसपीजी की टीम देवघर पहुंची और जिला प्रशासन के साथ गोपनीय बैठक कर सुरक्षा का खाका खींचा। साथ ही प्रशासन को सुरक्षा प्लान बताया। बता दें कि देवघर में 12 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा होने जा रहा है। इस दौरे में मोदी तीन घंटे से अधिक समय देवघर में बिताएंगे। इस दौरान पीएम देवघर एयरपोर्ट, एम्स भवन का उद्घाटन करेंगे। इसके अलावा दर्जनों अन्य जो है योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन का कार्यक्रम है। इसके बाद प्रधानमंत्री बाबा धाम मंदिर में पूजा अर्चना करेंगे। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची और आसपास के जिलों में गरज के साथ झमाझम बारिश, किसानों को राहत। मानसून की कृपा झारखंड पर नहीं बरस रही है। राज्य के 24 में से 23 जिलों में अभी तक कोई खास बारिश नहीं हुई थी, लेकिन रविवार को राजधानी रांची के साथ आसपास के जिलों में भी मानसून मेहरबान हुआ है। इन जगहों पर गरज के साथ तेज हवा के साथ झमाझम बारिश हुई है। इससे लोगों को उमस भरी गर्मी से राहत मिली है। वहीं बारिश से किसानों के माथे की सिकन भी कम हुई है। अब उन्हें बोनी आदि में परेशानी नहीं आने की उम्मीद है। इधर मौसम के बदले मिजाज को देखते हुए मौसम विज्ञान केंद्र ने लोगों की सुरक्षा की चेतावनी जारी की है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची की ओर से जारी हिदायत में कहा गया है कि बोकारो, धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, खूंटी, रामगढ़, रांची, सरायकेला खरसावां, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम तथा अन्य जिलों के कुछ भागों में आज भी बारिश हो सकती है। इस दौरान गरज के साथ वज्रपात की भी आशंका है। इधर मौसम विज्ञान केंद्र रांची ने अपने पूर्वानुमान में राज्य में 11 से 13 जुलाई तक कुछ स्थानों पर हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना जताई है, जबकि 14 जुलाई को भी राज्य में अच्छी बारिश की संभावना है। अगली बड़ी खबर की बात तो अमरनाथ यात्रा पर गए खूंटी के चार लोग फंसे। बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए अमरनाथ यात्रा पर गए खूंटी जिले के चार श्रद्धालु फंस गए हैं, जिसमें सत्यनारायण गुप्ता, जगदीश गंझू, शशि कुमार गुप्ता और अनुज जायसवाल शामिल हैं। वे गुफा से छह किलोमीटर पूर्व पंचतरणी में फंसे हुए हैं। जगदीश गंझू ने बताया कि बादल फटने के बाद सभी रास्ते बंद हो गए हैं, यात्रा भी रोक दी गई है। वापस लौटने और आगे जाने के रास्ते बंद हो गए हैं। एकमात्र हेलीकॉप्टर ही सहारा है, लेकिन लोगों की संख्या अधिक होने के कारण टिकट में परेशानी हो रही है। लंगर में खाना खा रहे हैं, लेकिन रास्ता बंद होने के कारण लंगर की व्यवस्था कम हो रही है। उन्होंने बताया कि स्थानीय प्रशासन के अनुसार पंद्रह से सोलह जुलाई तक मलबा हटाया जा सकेगा, इसके बाद ही रास्ता खुलेगा। उन्होंने बताया कि फिलहाल वे सुरक्षित हैं, वे घटना स्थल से पाँच किलोमीटर दूर हैं। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची के एक होटल में पिता पुत्र की हत्या, जांच में जुटी पुलिस। राजधानी रांची के होटल में डबल मर्डर का मामला सामने आया है। शहर के चुटिया थाना क्षेत्र स्थित स्टेशन रोड के सरकारी बस स्टैंड के पास होटल शिवालय में पिता पुत्र की हत्या हुई है। मृतक की पहचान हजारीबाग जिला के इचाक निवासी नागेश्वर मेहता और पुत्र अभिषेक मेहता के रूप में हुई है। डबल मर्डर की जानकारी मिलते ही पुलिस होटल पहुंचकर जांच में जुट गई है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड में धूमधाम से मनाया गया कुर्बानी का त्यौहार, मस्जिदों में अदा की गई ईद उल अजहा की नमाज। देश भर के साथ झारखंड में भी बकरीद का त्यौहार धूमधाम से मनाया गया। इस त्यौहार को ईद उल अजहा या कुर्बानी के त्यौहार से भी जाना जाता है। यह त्यौहार रमजान के ठीक सत्तर दिन बाद मनाया जाता है। यह इस्लाम का दूसरा सबसे बड़ा पर्व कहा गया है, जिसे मुस्लिम समाज के लोग त्याग और कुर्बानी के तौर पर मनाते हैं। मान्यता है कि यह त्यौहार हमेशा लोगों को खुशी बांटने और त्याग के लिए प्रेरित करता है। झारखंड के सभी क्षेत्रों में बड़े धूमधाम से लोग बकरीद का त्यौहार मनाए। मस्जिदों में हर तरफ खुशी, भाईचारा और सलाम दुआ का नजारा देखने को मिला। अगली बड़ी खबर की बात तो पंद्रह से शुरू होगा आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा की कॉपियों का मूल्यांकन। जैक ने जारी किया दिशा निर्देश। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक अपनी शैक्षणिक स्थिति को पटरी पर लाने की दिशा में लगातार सार्थक कदम उठा रहा है। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने कहा है कि झारखंड में पठन पाठन को पटरी पर लाने की हर मुमकिन कार्रवाई की जा रही है। इसी क्रम में उन्होंने बताया है कि पंद्रह जुलाई से आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं कक्षा की कॉपियों का मूल्यांकन का कार्य शुरू कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि जहां बच्चों ने परीक्षा दी है वहीं मूल्यांकन कार्य भी कराया जाएगा। इस संबंध में जैक ने जिलों को मूल्यांकन कार्य एक सप्ताह के अंदर पूरा करने का निर्देश दिया है ताकि रिजल्ट जल्द प्रकाशित किया जा सके। अगली बड़ी खबर की बात तो सिमडेगा शहरी क्षेत्र में महिला के साथ दुष्कर्म, आरोपी फरार। सिमडेगा शहरी क्षेत्र में एक महिला से दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया है।
घटना को लेकर पीड़िता ने बताया है कि टाउन से पैदल अपने घर जा रही थी। इसी बीच सुनसान जगह पाकर एक युवक उसके साथ छेड़छाड़ करने लगा। शोर मचाने पर युवक जबरन उसका मुंह दबाकर उसके साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया। घटना के बाद पीड़िता ने घटना की जानकारी अपने पिता को दी। इसके बाद पूरे घटना की जानकारी सदर थाना को दी गई। इधर पुलिस पूरे मामले की छानबीन में जुट गई है। वहीं पीड़िता के बयान पर आरोपी को गिरफ्तार करने के प्रयास में पुलिस जुट गई है। अगली बड़ी खबर की बात तो सिमडेगा पुलिस को मिली मॉक ड्रिल की ट्रेनिंग, विधि व्यवस्था से खिलवाड़ करने वाले नापेंगे। वर्तमान समय में विधि व्यवस्था की समस्या सिमडेगा ही नहीं पूरे राज्य की बड़ी समस्या बन चुकी है। इसी के मद्देनजर सिमडेगा पुलिस खुद को भावी समस्याओं के लिए तैयार करने में जुट गई है। इसी के तहत सिमडेगा एसपी सौरभ कुमार के निर्देश पर एक नई दंगा रोधी टीम का गठन किया गया है, जिसका मॉक ड्रिल रविवार को कराया गया। मॉक ड्रिल के दौरान मौजूद पुलिस टीम को एसपी ने आवश्यक दिशा निर्देश देते हुए विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न होने पर भीड़ को नियंत्रित करने और न्यूनतम नुकसान के साथ नियमानुसार कार्रवाई के तरीके सुझाए। मॉक ड्रिल के दौरान पुलिसकर्मियों की गठित नई टीम ने शील्ड और लाठी की मदद से भीड़ को नियंत्रित करने के तरीके सीखे। वहीं वज्र वाहन से लॉन्ग रेंज फायरिंग और हैंड जो है ग्रेनेड का प्रयोग किया ताकि विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न होने पर अविलंब मौके पर पहुंचकर नियमानुसार कार्रवाई कर सके। अगली बड़ी खबर की बात तो जामताड़ा मामले में मंत्री ने कहा पुरानी है यह व्यवस्था, अधिकारियों को बुलाकर की बैठक, उनसे हफ्ते में मांगी रिपोर्ट, कहा किसी भी हाल में दोषियों को नहीं छोड़ा जाएगा। राज्य के जामताड़ा जिले में शुक्रवार को सरकारी स्कूल बंद होने के मामले पर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने वहां के अधिकारियों से एक हफ्ते में रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है। इस संबंध में रविवार को जामताड़ा जिले के अधिकारियों के साथ अपने आवास में बैठक करने के बाद उन्होंने कहा है कि स्कूल बंद करने की व्यवस्था काफी पहले से है, इसे एक बार देखना होगा। इस संबंध में अधिकारियों से रिपोर्ट मांगी गई है, जैसे ही रिपोर्ट आएगी दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा है कि जब तक रिपोर्ट नहीं आती है तब तक कुछ भी कहना सही नहीं होगा। दरअसल राज्य के जामताड़ा जिले में लगभग 100 सरकारी स्कूल ऐसे हैं जहां शुक्रवार को ताला बंद रहता है, क्योंकि वहां जुम्मे का दिन है। उस दिन वहां ना तो विद्यार्थी आते हैं और ना ही शिक्षक। बाकायदा स्कूल की दीवार पर भी शुक्रवार को जुम्मे के दिन के रूप में परिभाषित किया गया है। जामताड़ा जिले के अधिकांश वैसे इलाके जहां अल्पसंख्यकों की आबादी ज्यादा है, उन इलाकों में स्थानीय लोगों के द्वारा स्कूल में अपने मुताबिक छुट्टी का दिन तय कर दिया गया है। ग्रामीणों के द्वारा प्रधाना अध्यापक और शिक्षकों पर दबाव डालकर रविवार की बजाय शुक्रवार जुम्मा की साप्ताहिक छुट्टी घोषित कराई गई है। पिछले दिनों राज्य के गढ़वा जिले में एक प्राथमिक विद्यालय में बिना हाथ जोड़े प्रार्थना किए जाने का मामला सुर्खियों में आया था। बाद में शिक्षा मंत्री के निर्देश के बाद उस मामले को सुलझाया गया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो मेट्रो की तर्ज पर बाबा वैद्यनाथ के दर्शन, वीआईपी दर्शन के लिए 250 का डिजिटल कार्ड मशीन में डालिए, दर्शन के लिए जाइए। बाबा वैद्यनाथ के वीआईपी दर्शन के लिए अब डिजिटल कार्ड लेना होगा। बिना कार्ड के मशीन अंदर जाने की इजाजत नहीं देगी। अब पूरी व्यवस्था मेट्रो स्टेशन की तरह कर दी गई है। जब तक डिजिटल कार्ड को मशीन में नहीं डाला जाएगा तब तक उसका गेट आगे बढ़ने के लिए नहीं खुलेगा। बाबा के मंदिर में दस मशीनों में इस हाईटेक व्यवस्था का ट्रायल किया जा रहा है। सफलता के बाद इसकी संख्या बढ़ा दी जाएगी। सावन में भक्तों की भीड़ को देखते हुए यह नई व्यवस्था बनाई जा रही है। अगली बड़ी खबर की बात तो जामताड़ा में तीन साइबर अपराधी गिरफ्तार, चार आरोपी भागने में सफल। साइबर थाना पुलिस ने तीन साइबर अपराधियों को पकड़ने में कामयाबी पाई है, जबकि चार भागने में सफल रहे। पकड़े गए साइबर अपराधियों के नाम अरुण मंडल, दिनेश मंडल, छोटू मंडल बताए जा रहे हैं, जबकि पुलिस फरार साइबर अपराधियों के नाम रोहित मंडल, प्रदीप मंडल, राजेश मंडल और सीताराम मंडल बता रही है। पुलिस के मुताबिक छापेमारी के दौरान घटनास्थल से सत्रह मोबाइल, बीस सिम, दो एटीएम, चार पासबुक, दो चेकबुक और दो मोटरसाइकिल बरामद किए हैं। साइबर थाना प्रभारी सुरेश प्रसाद ने बताया है कि गुप्त सूचना के आधार पर पिंडारी गांव में साइबर अड्डे पर छापेमारी की गई, जहां से चार अपराधी भागने में सफल रहे। पकड़े गए साइबर अपराधियों के खिलाफ साइबर थाने में मामला दर्ज कर जामताड़ा जेल भेज दिया गया है। अगली बड़ी खबर की बात तो सीएम राज्य की नई पर्यटन नीति तेईस को करेंगे लॉन्च। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन तेईस जुलाई को राज्य की नई पर्यटन नीति लॉन्च करेंगे। यह नीति राज्य के पर्यटन स्थलों पर सैलानियों को आधुनिक सुविधाएं मुहैया कराने से लेकर स्थानीय युवाओं को रोजगार उपलब्ध कराते हुए आर्थिक विकास के उद्देश्य से बनाई गई है। नीति में निजी क्षेत्र की साझेदारी से पर्यटन स्थलों पर अंतर्राष्ट्रीय के सैलानियों को भी आकर्षित करने पर जोर दिया गया है। इको टूरिज्म, टूरिज्म सर्किट, धार्मिक सांस्कृतिक पर्यटन, ग्रामीण पर्यटन के साथ एडवेंचर टूरिज्म के क्षेत्र में और विकास किया जाएगा। पड़ोसी राज्यों के पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए weekend getaway tourism, wellness tourism, खनन से प्रभावित क्षेत्रों में सुधार के उद्देश्य से खनन पर्यटन आदि पर भी ध्यान दिया जाएगा। नई पर्यटन नीति के माध्यम से झारखंड को देश के पसंदीदा गंतव्यों में शुमार करने का प्रयास किया जाएगा। अगली बड़ी खबर की बात तो पीएम मोदी जसीडीह स्टेशन को वर्ल्ड क्लास स्टेशन के रूप में विकसित करने की योजना का करेंगे शिलान्यास। बारह जुलाई को देवघर आगमन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देवघर रोहिणी बाईपास और रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत जसीडीह स्टेशन को वर्ल्ड क्लास स्टेशन के रूप में विकसित करने की योजना का शिलान्यास करेंगे। इसको लेकर पूर्व रेलवे के जीएम अरुण अरोड़ा ने देवघर एवं जसीडीह स्टेशन पर श्रावणी मेला और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शिलान्यास कार्यक्रम की तैयारियों का जायजा लिया। अगली बड़ी खबर की बात तो सत्रह जुलाई को रांची के दस परीक्षा केंद्रों पर होगी नीट की परीक्षा, आठ हजार परीक्षार्थी होंगे शामिल। नीट परीक्षा सत्रह जुलाई को राजधानी रांची समेत देश भर के विभिन्न शहरों में आयोजित होगी। इस परीक्षा को लेकर रांची जिला प्रशासन ने तैयारियां पूरी कर ली है। गौरतलब है कि देश के विभिन्न मेडिकल कॉलेजों में एमबीबीएस और बीडीएस में दाखिला के लिए यह परीक्षा आयोजित होती है। सत्रह जुलाई को देश के विभिन्न शहरों के साथ साथ राजधानी रांची में भी दो शिफ्ट में नीट की परीक्षा आयोजित होगी। रांची में इसके लिए दस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। नीट की परीक्षा के लिए इस बार भी ड्रेस कोड लागू किया गया है। परीक्षार्थी किसी भी परीक्षा केंद्र में जूते और ऊंची हील के सैंडल पहनकर नहीं जा सकते हैं। परीक्षार्थी चप्पल पहनकर ही परीक्षा केंद्र में प्रवेश करेंगे।
फुल स्लीव के कपड़ों पर भी रोक लगाई गई है। परीक्षा केंद्र में आधी बाजू के हल्के कपड़े पहनने का निर्देश जारी किया गया है। वहीं इस परीक्षा के दौरान किसी भी तरीके के मोबाइल फोन और अन्य जो है इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स ले जाने पर जो है पाबंदी है। Bluetooth camera, pencil box, calculator, notebook सहित अन्य चीजें ले जाने पर मनाही हैं। रांची के पहाड़ी मंदिर में सावन महीने को लेकर विशेष इंतजाम, दो साल बाद भक्त करेंगे जलाभिषेक। चौदह जुलाई से सावन महीने की शुरुआत हो रही है, जिसे लेकर श्रद्धालुओं में खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। वहीं अठारह जुलाई को पहली सोमवारी है। राज्य भर के शिवालयों में श्रद्धालुओं के आगमन को लेकर तैयारी जोरों पर है। इसी के मद्देनजर रांची का प्रसिद्ध शिवालय पहाड़ी मंदिर में प्रबंधन और जिला प्रशासन के द्वारा व्यवस्थाओं को दुरुस्त किया जा रहा है। दो साल के बाद श्रद्धालुओं को इस वर्ष मंदिर में प्रवेश करने की अनुमति मिल जाएगी। पिछले दो वर्षों से कोरोना के कारण मंदिर में प्रवेश करने की अनुमति प्रशासन के द्वारा नहीं दी गई थी, लेकिन इस वर्ष सभी श्रद्धालु श्रद्धालु अर्घा सिस्टम से भगवान भोलेनाथ पर जलाभिषेक कर पाएंगे। पहाड़ी मंदिर में अभी से ही श्रद्धालु पूजा करने पहुंच रहे हैं। श्रद्धालुओं ने कहा है कि जब भी सावन आता है तो शिव भक्तों में बस यही चाहत होती है कि पहाड़ी मंदिर पहुंचकर वह भगवान शिव की पूजा करें। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची में अपराधियों की नए सिरे से तैयार हो रही है कुंडली। आदतन और हिस्ट्री सीटर पुलिस के रडार पर। राजधानी में अपराधियों पर नकेल कसने के लिए उन पर लगातार नजर रखी जा रही है। पुलिस की टीम पुराने और नए अपराधियों की नए सिरे से कुंडली तैयार कर रही है, ताकि जो हाल के समय में अपराध की दुनिया में ज्यादा सक्रिय हुए हैं उन पर नकेल कसा जा सके। लिस्ट तैयार होने के बाद लिस्ट में शामिल अपराधियों के खिलाफ सीसीए की कार्रवाई और जेल से बाहर निकले अपराधियों से थाना हाजिरी की कार्रवाई की जाएगी। दरअसल राजधानी में आपराधिक गतिविधियों पर लगाम लगाने के लिए पुलिस ने बड़ी तैयारी की है। राजधानी में छोटे से लेकर बड़े गैंग्स का बही खाता तैयार हो रहा है। राज्य में सक्रिय अपराधियों का नए सिरे से डोजियर तैयार किया जा रहा है, जिसमें उनके जा, जो है जमानतदारों तक के नाम शामिल किए जा रहे हैं। इसमें संपत्ति मूलक अपराध मसलन डकैती, लूट, गिरहभेदन, वाहन, मोबाइल की चोरी और चोरी के सामान की खरीद करने वाले वालों की सूची भी तैयार की जा रही है। इसके अलावा संगठित अपराध सातिर गैंग के सारे अपराधियों की सूची तैयार की जा रही है। अगली बड़ी खबर की बात तो हजारीबाग के पदमा में नाबालिग छात्रा को घर से अगवा कर दुष्कर्म की कोशिश, मामला दर्ज। हजारीबाग के पदमा में नाबालिग छात्रा को फोन पर धमकी देकर रात को घर से अगवा कर दुष्कर्म करने की कोशिश करने का मामला सामने आया है। इस संबंध में पीड़िता की मां ने पदमा ओपी प्रभारी विकर्ण कुमार को लिखित आवेदन देकर कार्रवाई की मांग की है। पीड़िता की उम्र बारह वर्ष है, वह आठवीं कक्षा में पढ़ती है। आवेदन के अनुसार पीड़िता को पदमा निवासी चैतन मेहता के पुत्र मंटू कुमार मेहता पिछले चार दिनों से फोन कर धमकी दे रहा था। पीड़िता को अकेला मिलने के लिए धमका रहा था और नहीं मिलने पर उसके पिता की हत्या करने की धमकी दे रहा था। इसी बीच नौ जुलाई को रात्रि लगभग दस बजे वो उसे फिर फोन किया और आज नहीं मिलने पर पिता की हत्या करने की धमकी दी। पीड़िता डर से घर के बाहर जैसे निकली, बाहर खड़ा मंटू कुमार मेहता और उसके दोस्त जबरन उसे उठाकर सुनसान जगह पर ले गए, जहां उसके साथ छेड़छाड़ी करने लगे और जबरन उसके साथ दुष्कर्म करने की कोशिश की। मना करने पर उन लोगों ने बेल्ट से मारपीट किया और उसका मोबाइल भी छीन लिया। इसी बीच किसी तरह वह वहां से भागी और आकर पूरी घटना के बारे में बताया।
अगली बड़ी खबर की बात तो रिम्स में लगी जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन से किए जांच की आई पहली रिपोर्ट, डेल्टा ओमिक्रॉन और बी ए टू वेरिएंट की हुई पुष्टि। रिम्स के जेनेटिक विभाग में लगे जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन की पहली रिपोर्ट आ गई है। रिम्स प्रबंधन के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पाँच जुलाई को जीनोम मशीन में जांच के लिए छियानवे सैंपल दिए गए, जिनमें तिरासी सैंपल की रिपोर्ट 9 जुलाई को आ गई। इस रिपोर्ट में तीन डेल्टा वेरिएंट है तो वही 80 वेरिएंट ओमिक्रॉन बताए जा रहे हैं। रिम्स प्रबंधन के द्वारा बताया गया है कि जो भी वेरिएंट पाए गए हैं वो सभी डेल्टा ओमिक्रॉन वेरिएंट के साथ साथ बी ए टू टाइप भी देखे जा रहे हैं। जीनोम सीक्वेंसिंग मशीन नहीं होने के कारण रिपोर्ट के लोगों को लंबा इंतजार करना पड़ता था, लेकिन अब रिम्स में मशीन लगने की वजह से सैंपल के वेरिएंट का पता चल रहा है। अगली बड़ी खबर की बात तो डाइन होने के संदेह में साठ वर्षीय महिला के घर में घुसकर हत्या, हिरासत में लिए गए दो लोग। झारखंड के दुमका जिले में डाइन बताकर साठ वर्षीय महिला की बेरहमी से हत्या करने का मामला सामने आया है। घटना सरैयाहाट थाना क्षेत्र के खिरबनी गांव की है। मृतक के बेटे सुनील किस्कू ने बताया कि गांव के रहने वाला बुधराम सोरेन पिछले कई दिनों से बीमार था, जिसके बाद उसके बेटे ने बीते आठ जुलाई को गांव में पंचायत बुलाई थी। पंचायत में पंच समेत लगभग पंद्रह लोग पहुंचे थे। उसमें उसे और उसकी मां सोना हांसदा को भी बुलाया गया था। पंचायत में सभी ने उनकी मां पर जो डायन होने का आरोप लगाते हुए हिरास हिदायत दी कि अगर वो लोग नहीं सुधरे तो अंजाम बुरा होगा। पंचायत खत्म होने के करीब एक घंटा बाद बुधराम सोरेन की अचानक मौत हो गई। सुनील किस्कू के मुताबिक बुधराम की मौत के बाद शिवचरण सोरेन, मंत्री सोरेन, देव सोरेन, पुतीलाल सोरेन और साहेब सोरेन ने अचानक उसके घर पर धावा बोल दिया और उसकी मां सोना हांसदा पर कुदाल से प्रहार किया। इस हमले में उसकी मां की मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड के महापुरुषों की प्रतिमा स्थापित करने को लेकर अभियान। रांची के मोराबादी में सामूहिक राष्ट्रगान का आयोजन। झारखंड की राजधानी रांची के ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में रविवार को सामूहिक राष्ट्रगान का आयोजन किया गया। राष्ट्रीय युवा शक्ति की ओर से आयोजित कार्यक्रम में बड़ी संख्या में लोग शामिल हुए। लोग हाथों में राष्ट्रीय ध्वज लेकर एक साथ राष्ट्रगान गाया। झारखंड के महापुरुषों की प्रतिमा स्थापित करने के लिए युवा शक्ति ने अभियान चलाया। इसी के जो है निमित्त मोराबादी मैदान में यह कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम के माध्यम से आम लोगों से प्रतिमा निर्माण हेतु सहयोग की अपील की जा रही है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।